हेलो गाइस, हाय, स्वागत है आपका एक और धमाकेदार वैल्यूएबल video में। आज ना मैं आपको कुछ ऐसा दिखाने वाला हूं जो कि शायद आज से पहले आपने YouTube में बहुत ही कम देखा है, मतलब अगर देखा है, वरना मेरा मानना है कि आपने देखा ही नहीं है और आपने सुना नहीं है और ना आपने ऐसा कुछ किसी ने भी आपको करने के लिए बोला है, लेकिन मैंने आपको करने के लिए भी बोल दिया है और आज मैं उसका कंटिन्यूएशन और एडवांस्ड वर्जन बताने वाला हूं। अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हो तो लास्ट video में आपको यह पता लग गया था कि मैंने आपको एक प्लेटफॉर्म बताया था जो कि है Etsy। Etsy के अंदर हम क्या करते हैं गाइस, हम सिर्फ और सिर्फ ऐसे डिजाइन बनाते हैं, ये ऐसे ऐसे डिजाइन बनाते हैं फ्रेम्स के, फ्री में। फ्री में डिजाइन कैसे बनाते हैं वो मैंने आपको सिखाया था लास्ट video के अंदर। लेकिन हाँ, इसमें आपको 0.2 सेंट्स देने पड़ते हैं जिसके लिए आप लिस्टिंग करोगे, लेकिन अगेन उसका भी मैंने तरीका बता दिया था कि आप क्या-क्या कर सकते हो। अब देखो यहां पर क्या हो रहा है, सिंपल समझने की कोशिश करो। ये आज का पार्ट जो है इसके अंदर मैं मार्केटिंग सिखाने वाला हूं, क्योंकि जिस चीज की मार्केटिंग होती है बिकता वही है गाइस। अगर मार्केटिंग नहीं कर रहे हो तो आप कुछ भी बना लो, जितना ही बढ़िया से बढ़िया प्रोडक्ट हो आप कभी भी सेल नहीं कर पाओगे। तो अब ये फ्रेम तक गाइस बारह सौ छियालीस रुपए के बिक रहे हैं, और ये भी फ्रेम नहीं, मतलब ये फ्रेम का ये वाला पार्ट नहीं, सिर्फ ये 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 कुत्ते बिल्ली ये बिक रहे हैं बारह सौ छियालीस रुपए में। ये बच्चों वाला सूरज बिक रहा है पांच सौ अड़सठ रुपए में, और ये ये dot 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 ये बिक रहा है चार सौ चौबीस रुपए में। और सिर्फ प्रिंट का पीडीएफ, प्रिंट का पीडीएफ, मतलब आप सोच रहे हो कि आपको प्रिंट करके भेजना है, वो भी नहीं। ये सारी चीजें मैंने लास्ट सेशन में कंप्लीट कर दिया था, बता दिया था। अगर आपने लास्ट सेशन नहीं देखा है तो मेक श्योर इस video के बाद उसको जरूर देखना। अभी मत देखना, अभी पहले आप इसे देखो। अगर आप उसे देखोगे तो आपको ना ये दोनों का समझ आ जाएगा कि कहानी क्या है। अब Etsy के अंदर क्या है आप देख रहे हो गाइस, ये जो प्रिंट है, ये प्रिंट ये चार सौ चालीस रुपए का है, मतलब ये सिर्फ प्रिंट, इसमें लिखा है मैटेस, नीचे लिखा है बर्ग्रुएन एंड सी आई ए जो भी है, ये जो है ये बिक रहा है चार सौ चालीस रुपए का। मतलब जैसे अगर मैं इसको ओपन करके दिखाई दूं, चलो तो आप यहां पर देखो, let's suppose ये जो ये जो प्रिंट है, अब आप देखो ध्यान से, ध्यान से देखो, मान लेते हैं ये वाला है सेवन सेवेंटी नाइन का ये है। अब आप सोच रहे हो कि ये फ्रेम मिलेंगे, फ्रेम नहीं मिलेंगे गाइस, आप यहां पर ध्यान से पढ़ो, ये एक डिजिटल डाउनलोड है जिसके अंदर आपको टू टीएक्सटी फाइल मिल जाएंगे। टीएक्सटी फाइल मतलब ये समझ रहे हो कितनी आसान कहानी है, और इसको बनाना कैसे है मैंने लास्ट video में बता दिया था। आज बताऊंगा कि इसकी मार्केटिंग कैसे करनी है। देखो इस दुनिया में अगर आपको ये पता है कि जितने भी ये डिजाइन, प्रिंट या फैशन या फैंसी, कोई भी फैंसी ऐसी चीज है वो दो जगह बिक सकती है, उसका मार्केट दो जगह अवेलेबल है ऑनलाइन अगर मैं बात करूं, एक है इंस्टाग्राम और दूसरा है पिंटरेस्ट। अब इन प्रोडक्ट को भी, मतलब इन प्रिंट्स को भी हम इन दोनों मार्केट में बेचने वाले हैं। आज कैसे बेचने वाले हैं वो देखो, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर इन दोनों प्लेटफॉर्म्स में भी अगर मुझे चूज करना हुआ कि किस पे सबसे ज्यादा फोकस करूंगा या पूरा ही फोकस कर दूंगा, तो गाइज मैं कहूंगा इंस्टाग्राम पे मत जाओ, कोई फायदा नहीं है। इंस्टाग्राम पे इसलिए फायदा नहीं है क्योंकि वहां से आप अपने Etsy के शॉप में लोगों को ला नहीं पाओगे, बहुत मुश्किल होगा, लोग बायो में जाएंगे वहां से आएंगे। उससे बेटर है पिंटरेस्ट का इस्तेमाल कर लो, क्योंकि Etsy जो है ये मेजर जो फोकस है, इसका जो ऑडियंस फोकस है वो यूएस का है, यूनाइटेड स्टेट्स के मैक्सिमम ट्रैफिक है। अगर मैं आपको यहां पर Etsy में ले जाऊं तो Etsy में आप देख रहे हो कि यूनाइटेड स्टेट्स से 103 मिलियन का इसका ट्रैफिक है। लुक एट इट, और ये है यूनाइटेड स्टेट्स। तो मुझे यही मेन फोकस करना है, मुझे यूएस वाले ऑडियंस को यहां पर टारगेट करना है। तो ये रहा। तो इसका मतलब अगर मैं Etsy में जाऊं तो आप देखोगे मुझे इन प्रोडक्ट्स को आराम से बेचने के लिए एक मार्केट प्लेस मिल गया जो कि Etsy अपने आप में है। बट मैं चाहता हूं कि Etsy में तो और भी डिजाइन बिक रहे हैं, मैं अपने डिजाइन पे फोकस करता हूं ना, मैं खुद के डिजाइन खुद बेचता हूं। तो इसके लिए मैं बोलूंगा use Pinterest. Yes, you heard that right guys, Pinterest. Pinterest पे जाओ और सबसे पहले आप ये देख लो कि किस टाइप के डिजाइन जो है वो बिकते हैं। अगर आपने ये पता लगा लिया किस टाइप के डिजाइन बिकते हैं तो आप डेफिनेटली अपने कैनवा में जाओ या फिर मिड जर्नी का इस्तेमाल करो और उस टाइप के डिजाइन सबसे पहले बना लो। और जब वो बन जाएंगे तब आप क्या करोगे, चलो सबसे पहले करते हैं फर्स्ट स्टेप फर्स्ट, हम ढूंढते हैं कि किस टाइप के डिजाइन हमें बनाने हैं। सबसे पहले आप गए पिंटरेस्ट में और आपने प्रिंट डिजाइन लिखा। जैसे आपने प्रिंट डिजाइन लिखा तो गाइस देखो, जैसे ये एक प्रिंट है, देख पा रहे हो, ये प्रिंट जो है ये Etsy के लिए बनाया गया है। कैसे पता लगा मुझे, जब मैंने इसको क्लिक किया तो गाइस आप देखो इस प्रिंट को जिसने बनाया है, ये देखो गाइस etsy.com, मतलब ये Etsy में बिक रहा है 120 डॉलर का। मतलब 120 डॉलर आप समझ रहे हो कितना होता है, कम से कम दस हजार रुपए का बिक रहा है। और अगर मैं आपको ये इसका डिस्क्रिप्शन दिखाऊं, कोई इंडियन बेच रहा है, वरना ओम क्यों लिखता, ओम प्लीज। सी मोर पे चलते हैं इसके। तो अगर मैं आपको ये दिखाऊं, let's go to visit, Etsy पे ले जाएगा ये मुझे, देख रहे हो पिंटरेस्ट पे उसने मार्केटिंग करी और लिंक Etsy का दिया और Etsy में लोग डायरेक्ट वहां से आ गए। तो गाइस देखो 9,820 रुपए का बिक रहा है ये, और ये 2553 सेल भी हो गया है। लुक एट इट, 2553 सेल, कितना 492 रिव्यूज के साथ। तो इस तरीके से ये सारी कहानी जो है ये चलती है। तो पिंटरेस्ट में इस तरीके से आपको अपनी मार्केटिंग करनी है। देख रहे हो ये सारे Etsy वाले लोग हैं, Etsy, Etsy, Etsy। और मार्केटिंग कहाँ चल रही है, डॉलर्स में चल रही है। तो डेफिनेटली ये बाहर की कंट्री, मतलब खासकर यूएस के लिए सारा Etsy का, सारा Etsy का। मतलब अब आपको खाली डिजाइन बनाने हैं इस तरीके से। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ले चलूं तो आपको दिखा दूं, लेट सपोज ये आपको पता है क्या ये, ये 118 डॉलर का है और कैनवस प्रिंट है, शायद ये प्रिंट है, मैं आपको सस्ते वाला दिखाता हूँ कुछ, आठ डॉलर का realistic human eye with spiral, इसको ओपन करते हैं और ये आठ डॉलर का है और ये कोई क्रिएटिव मार्केट है, मतलब चलो ये तो Etsy नहीं है, ये क्रिएटिव मार्केट है। वापस चलते हैं, मैं Etsy का ही कुछ दिखाता हूं आपको। देखो ये कोई बहुत सिंपल सा डिजाइन है, लीफी अर्थ, ये एम्ब्रॉयडरी है, चलो छोड़ते हैं। एक डॉलर में क्या दे रहा है ये देखते हैं। ये शैलिन है, मैं Etsy ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखो 25 डॉलर का ये कोई चमगादड़ है, इसको ओपन करते हैं और Etsy पे चलते हैं। ग्लेसी प्रिंट ऑफ स्लेंडर एंटैचमेंट, अच्छा ये मैट पेपर में बिक रहा है। मैं चाहता हूँ सिर्फ आपको दिखाऊं कि कौन सा प्रिंट है, खाली प्रिंट प्रिंट बिक रहा है वो दिखा देता हूं मैं आप लोगों को, सो that आपको इसका बहुत बढ़िया बेनिफिट हो जाए। Etsy का होना चाहिए लेकिन वो देखते हैं, ये बारह डॉलर में Etsy का कुछ बिक रहा है। गाइस देख रहे हो Five six seven six sales, मतलब तकरीबन छप्पन सौ सेल। तो आज की कहानी यही थी गाइस कि अब आपको जो करना है ना वो सारा काम पिंटरेस्ट पे करना है। पिंटरेस्ट पे आओ और देखो किस टाइप के डिजाइन जो है यहाँ पर सेल हो रहे हैं। आपको यहाँ से काफी ज्यादा आइडिया मिलने वाला है। अगर आप पिंटरेस्ट पर रहोगे तो you can see a lot of idea कि किस टाइप के डिजाइन जो है यहाँ पर सेल हो रहे हैं। एक एक डिजाइन का आप यहाँ पर आइडिया उठाओ कि कौन से डिजाइन यहाँ पर ज्यादा बिक रहे हैं, उसको Etsy में जाके देखो कि उसके नंबर ऑफ सेल्स कितने हैं और फिर वहां से मिलता जुलता आप डिजाइन बनाना शुरू कर दो। जैसे आप मिलता जुलता डिजाइन बनाना शुरू करोगे तो Etsy पे आके, let's suppose Etsy पे आके आपको सिर्फ उसको बनाना शुरू करना है लाइक this. Example ये रहा, इसमें से ये एट सेवेंटी थ्री रुपीज का है, इसका सिर्फ आपको डिजिटल प्रिंट देना है। डिजिटल प्रिंट मतलब डिजिटली बना दो, लोग जाएंगे इसको परचेज करेंगे और परचेज करने के बाद क्या करेंगे, वो अपना खुद का प्रिंट आउट निकालेंगे और अपना खुद फ्रेम बनाएंगे और उसे दीवार पे टांग देंगे। ये यूएस में काफी बड़ा कल्चर है। तो इस तरीके से आपने दो चीज कर ली पिंटरेस्ट से। एक चीज आपने ये पता लगा लिया कि किस टाइप के डिजाइन बिक सकते हैं, क्योंकि यहां पर बहुत ज्यादा आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, तो वहां से आप उस टाइप के ही डिजाइन बनवाओगे कैनवा से या मिड जर्नी से, जैसे भी आपको बनाना है, और फिर उसको पिंटरेस्ट में ही आके लिस्ट कर दोगे। पिंटरेस्ट में लिस्ट कैसे करते हैं उसके लिए मेरा ऑलरेडी पिंटरेस्ट के ऊपर एक वीडियो बना दिया गया है जो कि टी स्प्रिंग के टी शर्ट को सेल करने के लिए मैंने बनाया था, इसलिए मैं बार-बार उसको रिपीट नहीं करूंगा। आप जाके उस वीडियो को देखना कि पिंटरेस्ट में कैसे मार्केटिंग करते हैं। लेकिन आप पिंटरेस्ट से डिजाइन उठाओगे, सिमिलर बनाओगे और पिंटरेस्ट में भेज दोगे। यही सिखाना आज का मेन पर्पस था, जो कि मैंने यहां पर आपको बताया है कि अगर आप Etsy में कमाल करना चाहते हो, जो कि बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, मतलब इंडिया में जैसे अमेजॉन फ्लिपकार्ट है ना, यूएस में Etsy है जो कि डिजाइन्स और आर्ट्स वर्क में काफी ज्यादा you know cell कर पाती है। अपना बहुत बड़ा मार्केट प्लेस है इसका खुद का। तो Etsy के खुद के जो डिजाइन सेल होंगे वो तो होंगे, मतलब वहां से आपको जितना सेल आएगा वो तो आएगा, लेकिन आप अपने डिजाइन के लिए भी तो मेहनत करोगे, उसके लिए आप पिंटरेस्ट का इस्तेमाल कर दो। तो गाइज ये थी कहानी। बाकी मैं ऐसे आपको और भी टेक्निक्स बताता रहूंगा धीरे-धीरे, छोटे-छोटे वीडियो बना के, एक ही वीडियो को लंबा बना के फिर आप उसे देख पाओगे नहीं पाओगे, कंप्लीट कर पाओगे नहीं पाओगे, इसको ध्यान में रखते हुए मैं छोटे-छोटे वीडियोज मैक्सिमम दस मिनट या बीस मिनट की बनाता हूं, मैं आधा आधे घंटे या एक एक घंटे की वीडियो नहीं बनाता हूं। तो जैसे जैसे मुझे लगेगा कि ये वीडियो थोड़ा लंबा हो गया तो मैं उतना कट शॉर्ट रख के मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको कैरी फॉरवर्ड कर देता हूं, और इस तरीके से ही आप मेरे चैनल पे, अ, वीडियोस कंज्यूम करते हो। कैसा लगा अभी तक का वीडियो और ये वाला आपको आइडिया कैसा लगा, ये वाला आपको टेक्निक कैसा लगा? अगर आपको लगता है कि इसमें और जानकारी आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, लाइक कर सकते हो मोटिवेशन को अप करने के लिए। कमेंट का रिप्लाई मैं कर दूंगा, या फिर जिस टाइप के कमेंट ज्यादा आएंगे मैं उस पर आप लोगों के वीडियोस बना के आपको फॉरवर्ड कर दूंगा। तो गाइज बाकी मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइज इजाजत दीजिए, मुस्कुराते रहिए, बाय।